प्रिंसेस गौर्वी कुमारी बायोग्रफी औन मोर जैपुर की 24 वर्षिय राजकुमारी गौर्वी जो राजगरानों के मौडरन वर्जन की जलक देती हैं हम इतिहास की टेक्स्ट बुक्स में राजशाही और राजगरानों के बाड़े में पढ़ते हैं लेकिन बर्तमान परिद्रिश्य में इस तरह की विवस्ता की कलपना करना लगबग नामुम्किन सा लगने लगता है लेकिन गौर्वी कुमारी और उनकी लाइफस्टाइल आज भी राजगरानों की छोटी सी जलक देती हैं चौवेट साल की गौर्वी कुमारी दिया कुमारी और नरेंदर सिंग की बेटी हैं गौर्वी कुमारी ने अपनी गुरेजुएशन, मीडिया और कम्नीकेशन में नियू यॉर्क युनिवस्टी से पूरी की है लेकिन जैपुर की गौर्वी जो की अपनी विरासत का एक मौडर्न प्रग्वी नितिव करती हैं उनके जीवन में इसके अलावा और भी बहुत कुछ है आईए आपको इनके बारे में बताते हैं गौर्वी कुमारी की मा राजकुमारी दिया कुमारी रासमन से मौझूदा सांसद है गौर्वी मौझूदा समय में बतार PDKF स्टोर की को फाउंडर के रूप में काम कर रही है ये जैपुर में एक आउटलेट है जो राजकुमारी दिया फाउंडेशन के अंदर काम कर रही महिलाओं द्वारा बनाए गए हैंड क्राफ्ट प्रोडक्स बेचता है ये महिला कारिगर शे केंदरों से काम करती है और ब्लॉक प्रिंट्स वर हाथ की कड़ाई का यूज करती है गौरवी भी अपने फैशन के प्रती प्यार के बारे में काफी वोकल रही है और उनका इंस्टाग्राम अकाउंट ये बात चीक चीकर कहता है उन्होंने साल 2017 में पैरिस के ले बॉल डेविटियून्ट बॉल में भी अपनी उपस्तिती दर्च कर रही थी गौरवी की हैंड क्राप्स पर पहली नजर है और उन्हें चीजों को जमा करने का भी बहुत शौक है चंदर महल में उनके प्राइविट क्वार्टर की दिवारें लगू चितरों नीले मिटी के बर्तनों और मीनाकारी से सजी हैं इसके अलावा उन्होंने हमेशा अपनी दिलचस्पी ट्रैवलिंग में दिखाई है और काम की वज़ा से भी उन्हें काफी जगा जाना पड़ता है उनका कहना है कि ट्रैवलिंग मेरे दिमाग को अलग विचार परिक्रियाओं को समझने के लिए खुला रखता है और मुझे दुनिया की एक बहतर इंसान बनने के लिए प्रेदिद करता है PDKF स्टोर की को फाउंडर होने के चलते वो देश और दुनिया में कई सारे फैशन इवेंट्स भी अटेंट करती हैं वो मुंबई के डियोर फॉल 2023 फैशन थ्रो में भी शामिल हुई थी इसके अलावा गौरवी ने अजमेर के मैयो कॉलेज गर्ल्स स्कूल से पढ़ाई पूरी करने के बाद नियू यॉर्क की पेपर मैगजीन में भी इंटर्ण्शिप की थी उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी नई नई वीडियो आपको मिलती रहें धन्यवाद